नमस्कार, मैं विमल कुमार तहीम हूँ और इस बुक का अर्थर हूँ जिसका नाम है English Word Power at Your fingertips. English Language में Words कैसे बंते हैं इसके बारे में मैंने एक नई श्रंकला एक नई सीरीज शुरू की है जो वीडियो नमबर 1001 onward है यानिके आप YouTube के उपर English Word Power at Your fingertips जा लिए और उसके बाद 1001,2,3,4 लेकर यह हमारा 306th, 1036th वीडियो है तो अभी कुछ पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि English Language में 9 तरह के प्रिफिक्स हैं जिसमें से एक प्रिफिक्स जिसको हम नेगटिव प्रिफिक्स कहते हैं वो मैं आज कल आपको बता रहा हूं नेगटिव प्रिफिक्स में हम आज कल डिसकस कर रहे हैं आई-एन आई-एन का मतलब नॉट या लेकिंग मैंने यहां प्लस इसले लगाया है कि इनको मैंने सेपरेट कर दिया है कि इनका मतलब सब वर्ट्स में नॉट है या लेकिंग है तो पहला वर्ड है हमारा इनफैलिबल इनकैपेबल आफ अपील्ड जिस केस में हम अपील नहीं कर सकते फर्दर कोर्ड में या किसी और अथर्टी को उसको हम कहते हैं इनफैलिबल इनफैलिबल आफ डिजायर जब हमें किसी चीज की इच्छा नहीं होती तो हम उसको कहते हैं इनफैलिबल जो लागू नहीं हो सकता नौट एप्लिकेबल इन एपोजट जो सुटेबल नहीं है इस योगे नहीं है कि हम उसको साथ में रख सकें तो मैंने यहां हिंदे में आयोगे लिखा है क्योंकि मेरी हिंदी थोड़ी सी वीख है फिर भी मैं कोशिश करता हूं कि जो मोस्ट सूटेबल वर्ड है उनको इसके बाद है इन अप्रिशियेबल तू स्मॉल यहां कि डबलो आएगा इतना चोटा है कि हम उसकी वैल्यू नहीं कर सकते उसकी गिंती नहीं कर सकते थोड़ा या चोटा इन एप्रिहंसिबल देट के नोट बी अंडर्स्टोड जिसको समझा ना जा सके उसको हम कहते हैं इन एप्रिहंसिबल इन एप्रोचेबल का सिनिम है इनक्सेसिबल जो समान अर्थ है इसका हो है इन एक्सेसिबल जिस तक पहुंचा ना जा सके उसको हम कहते हैं इन एप्रोचेबल इन अप्रोप्रियेट नॉट सुटेबल जो सही नहीं है अनुचित इन एप्ट अन्फिट इप्ट का मतलब ऐसे होता है सुटेबल तो अयोगे इन आर्टिकुलेट नॉट जॉइंट जुड़ा हुआ नहीं है और हम लेंग्वेज की बात करें लेंग्वेज की तो नॉट अटर्ड विदा डिस्टिंट साउंड ऑफ स्कोकन लेंग्वेज जो अपने विचारों और भावों को स्पस्ट रूप से व्यक्त ना कर सके उसको हम कहते हैं इन आर आइस सिक्संडेड है यह 570 रूपीज में अवेलेबल है आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी बुक को केवल एमेजन या फ्लिप कार्ट से ही खरीदें अगर आप डारेक्ट मेरे से बुक मगाना चाहते हैं तो मेरी बुक का नंबर है मेरा फोन नंबर है 9810-388-374 ऐसा में इसलिए कह रहा हूं को कि मार्किट में मेरी पुराने एडिशन की जो बुक का पुराना एडिशन है उसकी डुप्लिकेट कॉपी लोग बनाकर बेच रहे हैं जो की सही नहीं है उनके छिलाफ मैं कानूनी कार्वई करने जा रहा हूं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो आप इसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू